चाहते हैं जल्दी स्वस्थ हों। आप तो जानते हैं पहले जब अलग भी थे तो भी हम लोग कुछ खबर लेते थे। जब हम खबर ले रहे थे, उनका जो देखने वाला व्यक्ति था तो मेरे ऊपर क्या क्या कह दिया था, याद है ना 17-18 में परिवार का। तब से तो हम कह दिया कि हम जानकारी नहीं लेंगे, अखबार ही से मिल जाएगा।
नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साफ साफ कह दिया है कि वो लालू प्रसाद यादव को फ़ोन नहीं करेंगे, फ़ोन करके उनकी स्वास्थ्य की जानकारी नहीं लेंगे। जी हां, आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि अखबारों के माध्यम से ही उनकी वो स्वास्थ्य की जानकारी लेते रहेंगे। दरअसल आपको बता दें कि रविवार को मीडिया से बातचीत में नीतीश कुमार ने ये सारी बातें कही। उन्होंने कहा कि 2 से 3 साल पहले जब लालू प्रसाद के स्वास्थ्य को लेकर के फ़ोन किया था तो मेरे बारे में क्या से क्या कहा गया, इसलिए अब फ़ोन नहीं करेंगे। क्या कुछ कह रहे हैं नीतीश कुमार, सुनिए आप।
चाहते हैं जल्दी स्वस्थ हों। आप तो जानते हैं पहले जब अलग भी थे तो भी हम लोग कुछ खबर लेते थे। जब हम खबर ले रहे थे, उनका जो देखने वाला व्यक्ति था तो मेरे ऊपर क्या क्या कह दिया था, याद है ना 17-18 में परिवार का। तब से तो हम कह दिया कि हम जानकारी नहीं लेंगे, अखबार ही से मिल जाएगा। तो अब तो अखबार ही से और न्यूज से रिपोर्ट से मिल जाता है। तो हम लोगों की मैंने मेरी शुभकामना है कि यथाशीघ्र स्वस्थ हो जाए। अगर किसी तरह की कोई तकलीफ है उससे उनको फुर्सत मिले, छुटकारा मिले, ये हम लोग चाहें।
बिल्कुल, तो मुख्यमंत्री ने कहा कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब है, हम कामना करते हैं कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाए, लेकिन अब वो फ़ोन करके स्वास्थ्य का हाल नहीं लेंगे, अखबारों से ही उनके हालचाल के बारे में पढ़ लेंगे। नीतीश कुमार ने कहा कि 2017-18 में जब हमने स्वास्थ्य को लेकर के उनका हालचाल लिया था, जाना था, तो उनके देखभाल करने वालों से, लोगों से, तो क्या से क्या हो गया, इसलिए अब उन्हें फ़ोन नहीं करेंगे। तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव पर निशाना साधा है और ये बातें कही है। उनका कहना है कि पिछले दिनों जब लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब थी, नीतीश कुमार ने फ़ोन करके जानकारी ली, स्वास्थ्य की जानकारी, तो उस वक्त फ़ोन का स्वास्थ्य की जानकारी लेने के लिए किया गया था नीतीश कुमार के द्वारा, लेकिन क्या से क्या बात का बतंगड़ बना दिया गया। तो तेजस्वी यादव पर कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ने ये ठीकरा फोड़ा है। अब देखने वाली बात होगी कि नीतीश कुमार जो है वो किस तरह से अब जानकारी लेते हैं। जैसे उनका तो कहना है कि वो अखबार के माध्यम से ही जानकारी लेते रहेंगे, स्वास्थ्य का हालचाल जानते रहेंगे। हालांकि उन्होंने मंगल कामना भी की है कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत जल्द से जल्द ठीक हो जाए। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।